rajasthan में विधानसभा चुनाव होने में तीन महीने का कम वक्त बचा है। चुनाव की तारीखों का ऐलान अभी भले ही न किया गया हो, लेकिन BJP और कांग्रेस के बीच हलचल तेज हो गई है। BJP ने गुरुवार को स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट और मैनिफेस्टो कमेटी बनाई। गौर करने वाली ये है कि पार्टी ने किसी भी कमेटी में पूर्व cm vasundhara raje scindia को जगह नहीं दी है। इन सब के बीच सवाल ये है कि क्या rajasthan में vasundhara raje के लिए अब कुछ नहीं बचा है? आखिर BJP के इस फैसले के क्या मायने हैं? सवाल ये भी है कि vasundhara raje को साइडलाइन करके BJP किस फॉर्मूले पर rajasthan का चुनाव लड़ेगी। दो कमेटियों में vasundhara raje को जगह नहीं दिए जाने का मामला उठा तो BJP ने अपनी तरफ से सफाई भी दी। पार्टी का कहना है कि राजे एक जानी-मानी नेता और rajasthan में बड़ा चेहरा हैं, उनके लिए दूसरा रोल है, लिहाजा उन्हें ऐसी कमेटियों में शामिल करने की जरूरत नहीं। वहीं BJP ने rajasthan से पहले मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के लिए भी स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी का ऐलान किया। पार्टी के तर्क से उलट मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बड़े चेहरों को कमेटियों में शामिल किया गया है। डॉट BJP की ओर से इलेक्शन कमेटियों के नामों की घोषणा को लेकर गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इसमें प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी दोनों मौजूद थे। इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी की जिम्मेदारी पूर्व सांसद और प्रदेश उपाध्यक्ष नारायण पंचारिया को दी गई है। इलेक्शन मैनिफेस्टो बनाने वाली कमेटी की कमान केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल को सौंपी गई है। इन दोनों ही कमेटियों में rajasthan BJP की कद्दावर नेता और दो बार मुख्यमंत्री रह चुकी vasundhara raje scindia को शामिल नहीं किया गया है। हालांकि कई दूसरे वरिष्ठ नेताओं को भी इसमें जगह नहीं दी गई है, लेकिन वसुंधरा का नाम शामिल न होने के कई मतलब निकाले जा रहे हैं। वैसे अभी इलेक्शन कैंपेन कमेटी का ऐलान होना बाकी है। पहले जानिए किसे मिली कौन सी कमान। इलेक्शन मैनिफेस्टो कमेटी की कमान केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल को दी गई है। डॉट राज्यसभा सांसद घनश्याम तिवाड़ी और किरोड़ीलाल मीणा सह संयोजक बनाए गए हैं। अलका सिंह गुर्जर, राव राजेंद्र सिंह, सुभाष मेहरिया, प्रभुलाल सैनी और राखी राठौड़ को भी सह संयोजक बनाया गया है। स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट के लिए एक कमेटी बनाई गई है। प्रदेश उपाध्यक्ष और पूर्व सांसद नारायण पंचारिया को इसका संयोजक बनाया गया। पूर्व केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय प्रवक्ता राज्यवर्धन सिंह राठौड़ सह संयोजक बनाए गए हैं। ओंकार सिंह लखावत, प्रदेश महामंत्री भजनलाल शर्मा, दामोदर अग्रवाल, सीएम मीणा और कन्हैया लाल बैरवाल को सह संयोजक की जिम्मेदारी दी गई है। यह तर्क दिया जा रहा है कि चूंकि vasundhara raje scindia जेपी नड्डा टीम का हिस्सा हैं और राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, इसलिए उन्हें कोई और जिम्मेदारी दी जाएगी। लेकिन पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश में भी इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी बनाई गई, जहां कद्दावर नेता नरेंद्र सिंह तोमर को इसकी कमान सौंपी गई है। राजे के अलावा और भी कई बड़े नेताओं के नाम नदारत। पूर्व सीएम vasundhara raje scindia के अलावा प्रदेश के कई और बड़े नेताओं का नाम इन दोनों समितियों में शामिल नहीं है, जिसमें BJP प्रदेश अध्यक्ष पार्टी इंचार्ज अरुण सिंह, गजेंद्र शेखावत, सतीश पुनिया और नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौर शामिल नहीं हैं। राज्य के चुनाव तक यह देखना दिलचस्प होगा कि vasundhara raje का इस्तेमाल पार्टी कैसे करती है। अगर उन्हें साइडलाइन किया जाता है तो उनकी जगह कौन लेगा। राजस्थान में क्या है BJP का फॉर्मूला? BJP विधानसभा चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर लड़ेगी। पीएम मोदी इस साल की शुरुआत से अब तक छह बार राज्य का दौरा कर चुके हैं। हालांकि सिर्फ मोदी फैक्टर ही किसी राज्य का चुनाव जीतने के लिए काफी नहीं है। हिमाचल और कर्नाटक चुनावों के नतीजे के बाद BJP ये अच्छी तरह से समझ चुकी है। ऐसे में राजस्थान का फॉर्मूला एक सामूहिक नेतृत्व का फॉर्मूला रहेगा। इस फॉर्मूले पर काम भी शुरू हो, हो गया है। सीपी जोशी को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया। जोशी साधारण व्यक्तित्व और सादगी की सियासत के लिए जाने जाते हैं। इससे पहले प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया और पूर्व सीएम vasundhara raje में टकराव की स्थिति में BJP की छवि को नुकसान पहुंच रहा था। राजस्थान को लेकर BJP का संदेश साफ है, अगर vasundhara raje चेहरा नहीं है तो और कोई भी नहीं है। BJP के लिए पार्टी सर्वोपरि और सर्वप्रथम है। लोकसभा चुनाव के लिए वसुंधरा को बनाया गया झारखंड का प्रभारी। हाल ही में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अजमेर से आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव का बिगुल फूंका, तब vasundhara raje को 2024 के चुनाव के लिए झारखंड का प्रभारी बनाकर किनारे लगाने की कोशिश भी की गई। हालांकि ऐसा नहीं हुआ। vasundhara raje ने अंदर खाने बातचीत की और केंद्र भी समझ गया कि उनके बिना राजस्थान में उतरे तो हाथ खाली ही रह जाएगा। शायद इसीलिए पार्टी अपने फैसले पर दोबारा सोचने को मजबूर हुई। दिल्ली में BJP के वरिष्ठ नेताओं से मिली थीं vasundhara raje। इस बीच हाल ही में vasundhara raje दिल्ली आकर पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं से मिली। उन्होंने पार्टी मुख्यालय में BJP के राष्ट्रीय संगठन महासचिव बीएल संतोष से मुलाकात की। ये मुलाकात राजस्थान में होने वाले चुनावों के मद्देनजर काफी अहम मानी जा रही है। राजनीति के जानकारों का मानना है कि BJP आलाकमान वसुंधरा की ताकत को भांप चुका है और अब आगामी चुनावों में उन्हें बड़ी भूमिका सौंपा जाना लगभग तय है। राजे को सीएम चेहरा बनाने की हो रही मांग। राजे की भूमिका बारे में पूछा गया तो पार्टी के प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह ने केवल इतना कहा, बाकी सभी वरिष्ठ नेता प्रचार करेंगे। पार्टी के कई कार्यकर्ताओं को अलग-अलग जिम्मेदारी दी जाती है और सबको जिम्मेदारी पार्टी देगी। विश्लेषकों के अनुसार पार्टी को अभी राज्य में प्रचार प्रसार समिति बनानी है और देखना होगा कि इसमें राजे का नाम आता है या नहीं। वहीं vasundhara raje के समर्थक इस बार भी उन्हें राजस्थान में मुख्यमंत्री का चेहरा बनाकर उतारने की मांग कर रहे हैं। बीजेपी को इस मांग पर भी विचार करना है। राजस्थान में और कौन है सीएम चेहरे के दावेदार? गुटबाजी से बचने के लिए फिलहाल बीजेपी ने राजस्थान में कोई सीएम चेहरा तय नहीं किया है। पार्टी का कहना है कि चुनाव के नतीजे के बाद सीएम कौन होगा, इसका फैसला किया जाएगा। वैसे राजस्थान में सीएम चेहरे की दावेदारी के लिए vasundhara raje का नाम सबसे पहले है। उसके बाद लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, गजेंद्र सिंह शेखावत, मेजर राज्यवर्धन सिंह राठौड़, सतीश पुनिया, सुनील बंसल का नाम है।